हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपका स्वागत है Prabha's kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं ढोकला, जो बहुत ही सॉफ्ट है, जिसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए हमने लिया है एक कटोरी बेसन और उसमें हमने तीन चम्मच सूजी डाला है और उसके बाद हमने एक चम्मच इसमें खट्टा दही डाला है। फिर हमने उसमें एक चम्मच शक्कर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और एक चम्मच नमक डाला है। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। और उसके बाद इसमें हमने थोड़ा थोड़ा पानी करके इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। अब फ्रेंड्स, हमारा बैटर बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है। उसके बाद हमने इसमें एक चम्मच इनो डाला है और इसे हमने एक ही डायरेक्शन में अच्छे तरीके से इसे मिक्स किया हुआ है। उसके बाद हमने एक पैन लिया है और उसमें एक चम्मच तेल डाला है और उसको तेल को हम चारों तरफ लगा लेंगे फ्रेंड्स। और उसके बाद हमने जो बैटर तैयार किया था उसे डालेंगे। उसके बाद फ्रेंड, हमने जो इडली बनाने वाला बर्तन रहता है उसमें पानी डाला है और उसे गर्म होने के लिए रख दिया है। उसके बीच में एक कटोरी डाला है जिससे ये ऊपर उठे। उसके बाद फ्रेंड्स, हम 20 मिनट के लिए इसे ढककर पकाएंगे। अब 20 मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। चेक करने के लिए फ्रेंड्स, हमने एक चाकू लिया है और इसके बीच में ऐसा इसको डालेंगे और देखेंगे अगर हमारा बैटर चाकू में नहीं लगता तो इसका मतलब हमारा ढोकला पक चुका है। अब हमारा ढोकला पक चुका है, हमने इसे ठंडा कर लिया है। उसके बाद हम इसे ऊपर से टैप करके निकालेंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, हमारा ढोकला बहुत ही अच्छे तरीके से निकला हुआ है, एक भी ऊपर में चिपका नहीं है। उसके बाद फ्रेंड्स, हम इसमें सरसों कढ़ी पत्ता का छौंक लगाएंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, हमारा सरसों और कढ़ी पत्ता अच्छे तरीके से लाल हो चुका है। उसके ऊपर हमने इसमें आधा चम्मच शक्कर डाले हैं और उसके बाद इसे गर्म कर लिए हैं। अब इसे हम अपने ढोकले के ऊपर लगा देंगे और ये बहुत ही अच्छा टेस्टी हमारा ढोकला बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, बहुत ही सॉफ्ट हमारा ढोकला बना है। इसी तरीके से हम न्यू न्यू रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को like, share and subscribe ज़रूर करें।